Hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। ओके, सो कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही है पढ़ाई? सो, सबसे पहले बात, इसके पहले वाला वीडियो देख के आए कि नहीं आए? क्योंकि इसके पहले वाला अगर वीडियो देख के नहीं आओगे तो ये सारा का सारा बाउंसर जाने वाला है, याद रखो। ओके, तो सबसे पहले अगर तुम लोग यहाँ पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो पूरा का पूरा सीरीज देख के आओ। अगर तुम लोग यहाँ पे अभी लास्ट वाला वीडियो नहीं देख के डायरेक्ट आ रहे हो तो सबसे पहले जाओ पीछे वाला वीडियो देखो और यहाँ पे जंप करो। ओके, सो सबको पता है we have started the second chapter which is nothing but a mathematical method. Mathematical method में हम लोग ने बहुत सारा टॉपिक कंप्लीट कर लिया है, सारा वीडियो अवेलेबल है, जाओ देखो, शेयर करो, लाइक करो। और तुमको पता है अगर तुम लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो ऑब्वियसली क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। ओके, क्योंकि यहां पे तुमको ऑलमोस्ट सारे कंटेंट मिल जाएंगे from sixth, fifth, eight, nine, tenth, eleven, twelfth. Yes और नो? चलो सो फटाफट बुक उठा लो, पेन उठा लो और खड़े हो जाओ। खड़े होना, बैठना है? चलो बैठ के पढ़ोगे, बैठ के पढ़ो, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके, सो आज बैठ के पढ़ेंगे हम लोग, मैं खड़े होकर पढ़ाऊंगा, तुम लोग बैठ के पढ़ोगे। ओके चलो, सो आज हम लोग बात करने वाले हैं characteristics of scalar product and characteristics of vector product. अब क्या होता है स्केलर प्रोडक्ट, क्या होता है वेक्टर प्रोडक्ट, ये ऑलरेडी हम लोग ने लास्ट वाले वीडियो में डिस्कशन कर लिया है। तो सबसे पहले यही मैं बोल रहा हूं कि पिछला वाला वीडियो देखो और यहां पे आ जाओ डायरेक्टली। ओके, सो वीडियो पॉज करो, पीछे जाओ, पुराना वीडियो देखो, वापस यहां पे आके जंप करो और प्ले करो। चलो, सो अगर हम लोग बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स की, सबसे पहले थोड़ी बात कर लेते हैं स्केलर प्रोडक्ट की। मान लो कि अगर हमारे पास दो वेक्टर है, लेट्स से वेक्टर ए और लेट्स से वेक्टर बी, तो इनका स्केलर प्रोडक्ट क्या हो जाएगा? इनका स्केलर प्रोडक्ट हो जाएगा that is A B cos theta. ये ऑलरेडी हम लोग ने डिस्कशन कर लिया था क्यों होगा ये। Okay, what is A? A is nothing but a magnitude of A vector. What is B? Nothing but a magnitude of B vector. And what is theta? Nothing but दो वेक्टर के बीच का एंगल। मान लो कि अगर ये दो वेक्टर है तो इनके बीच का एंगल, ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है, तो इनके बीच का एंगल है ये। क्लियर बात समझ में आ गई? ये पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है, nothing but a definition of your vector. Okay, ये तुम्हारे वेक्टर का डेफिनेशन है, स्केलर प्रोडक्ट का डेफिनेशन है। और स्केलर प्रोडक्ट को हम लोग और क्या बोलते हैं, फटाफट कमेंट में बताओ, मैं नहीं बताने वाला। Scalar product is also known as, पुराना वाला वीडियो देखो, कमेंट में बताओ, फटाफट आंसर दो। ओके, नेक्स्ट तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट is जो हमारा स्केलर प्रोडक्ट है, ये बहुत अच्छा प्रॉपर्टी शो करता है, and that property is called as commutative law. What is commutative law? Nothing but 4 into 5 is equals to 5 into 4. हाँ या ना, ये सेम है। तो ये वेक्टर लॉ भी फॉलो करता है, वेक्टर लॉ भी ये चीज फॉलो करता है। क्या फॉलो करता है देखो जरा, अगर मैं बात करूं स्केलर प्रोडक्ट की, स्केलर प्रोडक्ट ये फॉलो करेगा, मतलब A dot B is equal to B dot A, याद रखना।
वेक्टर में ये चीज नहीं होता। जब वेक्टर प्रोडक्ट आएगा ना तो वेक्टर प्रोडक्ट में ये चीज फॉलो नहीं होगा, बट स्केलर प्रोडक्ट में ये फॉलो होता है। मतलब अगर एक वेक्टर दूसरे वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट कर रहा है तो याद रखना दूसरा वेक्टर पहले वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट कर सकता है। और ये डॉट है तो डॉट की तरह बनाओ, डॉट की तरह लगना चाहिए, ये याद रखना। इसको बोलते हैं हम लोग कम्यूटेटिव लॉ। क्या बोलते हैं? Commutative law. Okay, next characteristic क्या है? अगर हम लोग थर्ड कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो that is called distribution law. मतलब मान लो कि मेरे पास कोई वेक्टर है, let's say vector A plus, okay not plus, into B plus C, और यहां पे डॉट प्रोडक्ट हो रहा है। क्या हो रहा है? डॉट प्रोडक्ट हो रहा है। तो यहां पे जब हम लोग ब्रैकेट ओपन करेंगे, हम लोग ने बचपन में किया है ना, ब्रैकेट हम लोग ओपन करते थे तो क्या करते थे, ए इंटू बी, फिर ए मल्टीप्लाई होगा सी के साथ भी, हाँ या ना, करते थे कि नहीं करते थे? तो वही चीज यहां पे भी होगा। यहां पे क्या हो जाएगा, A dot B plus A dot C. बस ब्रैकेट ओपन करो, ब्रैकेट ओपन करके ए को बी के साथ मल्टीप्लाई करो और ए को सी के साथ मल्टीप्लाई करो, कहानी खत्म। This is called the distribution law. मतलब ये जो हमारा स्केलर प्रोडक्ट है ये डिस्ट्रीब्यूशन लॉ फॉलो करता है। हाँ या ना? बात समझ में आ गई कि नहीं समझ में आ गई everyone? This is nothing but a third characteristics. Next is fourth characteristic. अब फोर्थ कहानी क्या है? फोर्थ है एंगल के बीच की बात। मतलब उनके जैसे जैसे एंगल का वेरिएशन होगा वैसे वैसे there will be a change in scalar product. तो कैसे कैसे होगा, let us consider. सबसे पहला कंसीडर कर लेते हैं if theta is zero. If theta is zero, अगर थीटा जीरो होगा तो क्या होगा जरा सोचो। मान लो अगर थीटा जीरो हुआ तो क्या होगा, ए डॉट बी बराबर हो जाएगा A B cos theta. But what is cos theta? Theta है क्या? थीटा जीरो डिग्री है, हाँ या ना? तो यहां पे जीरो पुट करो। कॉस जीरो होता क्या है? कॉस जीरो होता है वन। तो कॉस जीरो के जगह वन आ जाएगा तो क्या मिलेगा मुझे? मिलेगा A dot B is equals to A B. मतलब अगर दो वेक्टर के बीच में एंगल जीरो है, अगर दो वेक्टर के बीच में एंगल जीरो है तो मात्र क्या करो, उन दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट ले लो, उन दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट ले लो, उन दोनों वेक्टर के मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई कर दो। इन शॉर्ट क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मतलब ए का मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाई करना है बी के मैग्नीट्यूड के साथ। You will get the answer, you will get the answer. Clear, बात समझ में आ गई? नेक्स्ट कंडीशन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। इसको थोड़ा सा अरेंज कर देते हैं। ये ऊपर शिफ्ट हो गया, ये ऊपर शिफ्ट हो गया, थर्ड, ये ऊपर शिफ्ट हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं। मान लो कि एंगल चेंज करता हूं मैं, तो if theta is equals to 90, if theta is equals to 90, अब दोनों के बीच में क्या हो गया, 90 डिग्री हो गया, मतलब कुछ ऐसी कहानी बन गई। पहले क्या था, पहले ऐसा था, दोनों वेक्टर पैरेलल थे, दोनों वेक्टर के बीच में कोई भी एंगल नहीं था, मतलब जीरो एंगल। अब ऐसा हो गया, मतलब दोनों परपेंडिकुलर हो गए, दोनों वेक्टर क्या हो गए, परपेंडिकुलर हो गए। अब दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर हो गए तो देखो ध्यान से, ध्यान से देखो क्या आएगा answer. Okay, so A dot B vector is equals to A B cos 90। And what is cos 90? Cos 90 is 0. Cos 90 is 0. अब cos 90 0 हो गया, 0 इंटू ए बी करोगे आंसर क्या आएगा, 0। मतलब A vector into B vector क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। याद रखना कब 0 हो जाएगा, जब दोनों परपेंडिकुलर होंगे, जब दोनों परपेंडिकुलर होंगे। इसका बेहतरीन एग्जांपल समझना है, बेहतरीन एग्जांपल समझो वर्क। वर्क क्या होता है, वर्क होता है dot product of force into displacement, force into displacement. अब जरा सोचो, अगर मैं फोर्स परपेंडिकुलर लगाऊंगा किसी बॉडी में, जरा सोचो ऐसा फोर्स लगा रहा हूं और ऐसा डिस्प्लेसमेंट पॉसिबल हो पाएगा क्या? जरा सोचो, मैं इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा हूं, मेरा डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में पॉसिबल हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा। इसीलिए यहां पे वर्क जीरो होता है, इसीलिए वो डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। जब कभी भी याद रखना, दो वेक्टर के बीच में, दो वेक्टर के बीच में एंगल 90 हो तो डॉट प्रोडक्ट हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट कहानी देख लो। अब हम लोग क्या करते हैं, 180 कर देते हैं एंगल। 180 का मतलब सिंपल, ऐसा था 90 था, अब 180 कर देते हैं। This is 0, this is 90 and this is 180। तो 180 का कंडीशन क्या हो जाएगा जरा देखो तो, मान लो if, if theta is 180, theta क्या हो जाएगा 180। अब अगर 180 डिग्री हो गया तो क्या हो जाएगा जरा देखो तो, ए डॉट बी वेक्टर बराबर हो जाएगा ए बी कॉस 180 से। And what is cos 180? That is minus 1. Cos 180 is minus 1. तो यहां पे क्या हो जाएगा, cos 180 माइनस 1 डालेंगे, क्या ही मिलेगा, माइनस ए बी। क्या मिलेगा, माइनस ए बी। मतलब इनडायरेक्टली क्या करना है, अगर मान लो कि ये दो वेक्टर है और ये दो वेक्टर 180 हो गए, 180 बोले तो एंटी पैरेलल, मैंने बताया था 180 का दूसरा नाम क्या होता है, एंटी पैरेलल। तो अगर दोनों एंटी पैरेलल हो गए, अपोजिट डायरेक्शन में हो गए, तो क्या ही करना है, उनका मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा भाई, ए का मैग्नीट्यूड निकालो, बी का मैग्नीट्यूड निकालो, ए का मैग्नीट्यूड निकालो, बी का मैग्नीट्यूड निकालो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और आगे बस एक माइनस साइन लगा देना प्यारा सा। भाई प्यारा सा माइनस साइन लगाओगे कहानी खत्म, प्यारा सा माइनस साइन लगाओगे कहानी खत्म। क्लियर एवरीवन, बात समझ में आ गया पक्का? चलो बहुत बढ़िया। ओके, अब यहां पे एक कंक्लूजन आता है, यहां पे कंक्लूजन आता है यूनिट वेक्टर के साथ। मुझे पता है एक्स वाई जेड का तीनों का यूनिट वेक्टर प्री डिफाइंड है। अगर तुमने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो जाओ फटाक से लेक्चर नंबर 2 देखो, वहां पे हम लोगों ने डिस्कशन किया है what is unit vector. Okay, so मुझे पता है यूनिट वेक्टर क्या होता है। यूनिट वेक्टर होता है आई अब अगर मैं दो सेम यूनिट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट लूंगा तो क्या कहानी बनेगा देखो जरा। मान लो i cap into i cap, अगर i cap into i cap लूंगा तो आंसर आएगा वन। आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा वन। कैसे वन आएगा भाई? देखो दोनों एक्स के लिए कहानी है, वन क्यों आएगा वो समझो। दोनों एक्स के लिए कहानी है, ये सुनो भाई, दोनों यूनिट वेक्टर किसके अलोंग है? एक्स के अलोंग है, मतलब दोनों के बीच में एंगल क्या होगा? जीरो होगा। अब दोनों के बीच में एंगल होगा जीरो, तो क्या मिलेगा मुझे? मुझे मिलेगा पहले वेक्टर का मैग्नीट्यूड इनटू सेकंड वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अगर यूनिट वेक्टर है तो उसका मैग्नीट्यूड क्या ही होगा? One. One into one nothing but one. तो I dot I क्या होगा? वन होगा। याद रखना ये सबके लिए ट्रू है। I dot I, J dot J one होगा, के डॉट के वन होगा। ओके, ये तीनों हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना। अगर किसी ने बोल दिया कि what will be the I dot J, तो आंसर will be zero. किसी ने बोल दिया J dot K, answer will be zero. किसी ने बोल दिया K dot I, answer will be zero. क्यों? परपेंडिकुलर है भाई साहब, परपेंडिकुलर। एक्स और वाई परपेंडिकुलर है ना, ना एक्स और वाई परपेंडिकुलर हैं। अब एक्स और वाई परपेंडिकुलर हैं तो आई और जे भी तो परपेंडिकुलर हो जाएंगे, और आई और जे जैसे ही परपेंडिकुलर होंगे, कहानी देखो क्या आ जाएगी, कहानी जीरो की आ जाएगी, नहीं आ जाएगी? आ जाएगी। सो ऑलवेज रिमेंबर, ये चीज हमेशा याद रखना। ओके, अगर दोनों सेम यूनिट वेक्टर है तो उनका प्रोडक्ट वन आएगा, अगर दोनों अपोजिट है तो उनका प्रोडक्ट क्या आएगा? जीरो आएगा। क्लियर? बात समझ में आई? देखो ये कैरेक्टरिस्टिक समझ में आ गया ना। स्केलर प्रोडक्ट ऐसे सॉल्व होंगे, ऐसे सॉल्व होंगे स्केलर प्रोडक्ट। ओके, सॉल्व करें स्केलर प्रोडक्ट का। चलो स्केलर प्रोडक्ट, मान लो कि मेरे को एक वेक्टर गिवन है, let's say vector P, और वो गिवन है मेरे को P X I cap plus P Y J cap plus P Z K cap. Okay, ये मेरे को एक पी वेक्टर गिवन है। Let's say कि क्यू वेक्टर भी गिवन है, that is Q X I cap plus Q Y J cap plus Q Z K cap. What is I J K? तुमको पता है कि भाई हम लोग ने वेक्टर को तीनों कंपोनेंट के अलोंग रखा है। ओके, एक्स के अलोंग रखा है, वाई के अलोंग रखा है और जेड के अलोंग रखा है। तो मेरे पास ये दो वेक्टर है, दो वेक्टर है, बराबर। अब ये दोनों वेक्टर का मैं डॉट प्रोडक्ट लेने वाला हूं। दोनों वेक्टर का क्या लेने वाला हूं? डॉट प्रोडक्ट। और तुम लोग मेरी मदद करोगे कैसे डॉट प्रोडक्ट लेते हैं। तो यहां पे देखो, let us consider P vector dot Q vector. तो कैसे ही डॉट प्रोडक्ट लेंगे, पहला क्या आ जाएगा? P X I plus P Y J plus P Z K dot Q X I plus Q Y J plus Q Z K. हाँ है ना, कुछ नहीं किया हम लोग ने, सिर्फ P का वैल्यू लिख दिया डॉट Q का वैल्यू लिख दिया। अब ब्रैकेट ओपन करना आता है कि नहीं आता है? बस यहां पे ब्रैकेट ओपन करो, कहानी खत्म। यहां पे मात्र क्या करो, ब्रैकेट ओपन करो। अब ब्रैकेट कैसे ओपन करते हो? पहला वेक्टर, ये पहला जो मैग्नीट्यूड है ये तीनों के साथ मल्टीप्लाई होगा, हाँ या ना? तीनों के साथ मल्टीप्लाई होगा, तीनों के तीनों के साथ। तो देखो क्या होगा, दो तीन चार। ओके चलो मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा, देखो जरा ध्यान से देखना, पी क्यू मल्टीप्लाई करो तो पी एक्स क्यू एक्स। अब क्या बच रहा है, आई आई, I dot I होता क्या है, फटाक से आंसर दो। I dot I होता क्या है, I dot I one होता है, यस और नो। तो यहां पे कहानी वन की आ जाएगी, यस और नो। बात समझा कि नहीं समझा? बहुत बढ़िया। अब जरा ध्यान से दो, पी एक्स और वापस मेरे को किससे करना है, क्यू वाई। जरा मल्टीप्लाई करो, क्या होगा देखो जरा, क्या होगा, जरा मल्टीप्लाई करो। So plus P X Q Y. अब वेक्टर को भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, देखो I vector J vector, I vector J vector, भाई इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या ही होगा, जीरो। आई जे परपेंडिकुलर, हाँ या ना, परपेंडिकुलर के लिए क्या ही होता है, जीरो। अगर ये जीरो है तो ये पूरा जीरो नहीं हो जाएगा, जरा सोचो, ये पूरा जीरो हो गया तो इसकी लिखने की जरूरत है क्या, नहीं है। अब देखो ध्यान से, मतलब यहां पे हम लोग डायरेक्टली कंक्लूड कर सकते हैं, पीएक्स को क्यूकेएक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, पीवाई को क्यूवाई के साथ मल्टीप्लाई करना है, प्लस पीजेड को क्यूजेड के साथ मल्टीप्लाई करना है। उसके बाकी जो भी रिमेनिंग पार्ट रहेगा वो सारा का सारा जीरो हो जाएगा, हाँ या ना? बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही एवरीवन? कोएफिशिएंट का, आई का कोएफिशिएंट आई के साथ मल्टीप्लाई कर दो, जे का कोएफिशिएंट जे के साथ मल्टीप्लाई कर दो और के का कोएफिशिएंट के के साथ मल्टीप्लाई कर दो, you will get dot product, सौ टका गारंटी है। क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? चलो अब इसके ऊपर एग्जांपल डिस्कस कर लो, एग्जांपल से ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएंगी। Okay, let us consider, let us consider, मैं वेक्टर कंसीडर कर लेता हूं, कोई भी वेक्टर। Let us consider एक v1 vector ले लेता हूं। v1 vector क्या हो जाएगा, three i cap plus four j cap, और एक v2 vector ले लेता हूं, मान लो three i cap minus two j cap. और मेरे को बोला कि इनका क्या कैलकुलेट करना है, इनका मेरे को डॉट प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है। तो डॉट प्रोडक्ट क्या ही होगा जरा देखो तो, v1 dot और वेक्टर है, देखो वेक्टर पे एरो देना जरूरी है, तभी तो समझ में आएगा कि वो वेक्टर क्वांटिटी है। हमको बहुत छोटी सी चीजें लगती हैं एरो देना, भाई एरो देना भूल गए, भूल गए, बट जैसी एरो देना भूल जाओगे तो वो वेक्टर से स्केलर बन जाएगा और गलत हो जाएगा। तो एरो देने का हैबिट डाल दो, एरो और कैप का हैबिट, दो हैबिट रखना चाहिए। वेक्टर क्वांटिटी है तो ऊपर एरो का हैबिट रख लो, और अगर यूनिट वेक्टर है तो ऊपर कैप डालने का हैबिट रख लो। ओके चलो, सो क्या ही मिलेगा मेरे को, v1 dot v2 dot, dot product लेना है। कैसे लेंगे डॉट प्रोडक्ट भाई? आई का कोएफिशिएंट आई के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री इंटू थ्री क्या हो जाएगा नाइन। जे का कोएफिशिएंट जे के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई होगा, क्या हो जाएगा four into minus two, four into minus two minus eight, क्या ही हो जाएगा नाइन माइनस एट वन। आ गया कि नहीं आ गया? वन आया कि नहीं आया? तो v1 dot v2 क्या ही आएगा, वन आएगा। अब यहां पे ध्यान से देखो, इसको क्यों बोला क्यों जाता है स्केलर क्वांटिटी? ये स्केलर क्वांटिटी क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहां पे एक भी आई जे के दिख ही नहीं रहा है भाई, वो वेक्टर डिपेंडेंट है ही नहीं, वो डायरेक्शन डिपेंडेंट है ही नहीं। और जब वो डायरेक्शन डिपेंडेंट नहीं है तो वो स्केलर क्वांटिटी हुआ कि नहीं हुआ? तो यहां पे मैग्नीट्यूड मुझे मिल गया। ओके, कैसे निकालते हैं मैग्नीट्यूड, समझ में आ गया सबको एवरीवन? पक्का? होमवर्क दे दूं, आंसर आएगा पक्का? चलो ले लो होमवर्क, होमवर्क ले लो फटाफट। मान लो मेरे पास एक वेक्टर ए है two i plus three j minus k, और एक वेक्टर बी है three i minus five j minus three k. अब तुम लोग बोलोगे सर आपने सिखाया दो वाला वेक्टर, होमवर्क दे रहे हो तीन वाला। अरे कुछ नहीं करना बेटा, कुछ भी नहीं करना, क्या ही करना है, के के कोएफिशिएंट को के के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देना, बस। दो मिनट का आंसर है, दो मिनट का। फटाफट पॉज करो, आंसर दो कमेंट में, फिर आगे बढ़ो, फिर वेक्टर कैरेक्टरिस्टिक की तरफ बढ़ो, नहीं तो नहीं, याद रखना। चलो अब नेक्स्ट कहानी पढ़ते हैं। नेक्स्ट कहानी is characteristics of vector. Okay, बहुत बेहतरीन कहानी है और थोड़ी सी अलग कहानी है एज कंपेयर टू स्केलार से, स्केलार से थोड़ी सी अलग कहानी है। ओके, तो सबसे पहला क्या हो जाएगा, सबसे पहला भाई इसका डेफिनेशन जो कि तुमको पता ही है। What is the definition of vector product? A vector cross B vector, यहां पे हम लोग क्रॉस करते हैं, is always equals to A B sine theta. And what is A B here? A B is nothing but a magnitude, A का मैग्नीट्यूड एंड बी का मैग्नीट्यूड, ये याद रखना। Okay, so A cross B is equals to A B sine theta. इसको क्रॉस प्रोडक्ट भी बोलते हैं। क्यों क्रॉस प्रोडक्ट बोलते हैं? क्योंकि अगर दो वेक्टर को मैं मल्टीप्लाई करूंगा, दो वेक्टर को मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो जो मेरे को रिजल्टेंट वेक्टर मिलेगा, जो तीसरा वेक्टर मिलेगा, वो एक वेक्टर क्वांटिटी होगा, और वो कहां पे होगा? वो परपेंडिकुलर होगा इन दोनों क्वांटिटी से। कुछ इस तरह डायग्राम के फॉर्म में कुछ इस तरह होगा। मान लो ये वेक्टर है, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो मेरा जो रिजल्टेंट वेक्टर होगा ये यहां कहीं होगा।
इन दोनों को परपेंडिकुलर होगा वो, वो ए को भी परपेंडिकुलर होगा, वो बी को भी परपेंडिकुलर होगा, दोनों को परपेंडिकुलर होगा। कुछ ऐसी कहानी है, कुछ ऐसी कहानी है, देखो ध्यान से। ओके, ये मान लो ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो ये मेरा रिजल्टेंट वेक्टर होगा, ये मेरा रिजल्टेंट वेक्टर होगा। हम लोग ने इसके पहले वाले चैप्टर में डिस्कस कर लिया है, इसके पहले वाले जो वीडियो है ना उसमें हम लोग ने डिस्कशन कर लिया है वेक्टर प्रोडक्ट का। यहां पे हम लोग डायरेक्टली कैरेक्टरिस्टिक की बात कर रहे हैं। Okay, so let us start with a characteristic, let us start with a characteristic. इसको थोड़ी देर के लिए हटा देता हूं साइड में। चलो, तो सबसे पहला अगर हम लोग बात करेंगे तो वहां पे जो कम्यूटेटिव लॉ था वो स्केलर प्रोडक्ट फॉलो करता था, बट यहां पे कम्यूटेटिव लॉ फॉलो नहीं होगा, याद रखना। यहां पे ये जो मेरा वेक्टर प्रोडक्ट है ये कम्यूटेटिव लॉ फॉलो नहीं करता। क्यों नहीं करता अभी बता देता हूं थोड़ी देर में। तो A cross B, A cross B is not equals to B cross A, बस ये याद रखो, is not equals to A cross, A cross B is not equals to B cross A. क्यों? यहां पे देखो, यहां पे थंब रूल की कहानी आ जाती है। थंब रूल, सब लोग फटाक से अपना राइट हैंड थंब रूल उठाएंगे। जरा ए से बी की तरफ जाओ, जब तुम लोग ए से बी की तरफ जाओगे थंब तुम्हारा ऊपर रहेगा, और एट the same time जब तुम लोग बी से ए की तरफ आओगे थंब तुम्हारा नीचे रहेगा। भाई दोनों सेम वेक्टर है, दोनों सेम वेक्टर को सेम तरीके से मल्टीप्लाई कर रहे हो, बट दोनों सिचुएशन में डायरेक्शन is changing. हाँ या ना? दोनों सिचुएशन में डायरेक्शन is changing. एक बार कहां जा रहा है, ऊपर जा रहा है, एक बार कहां जा रहा है, नीचे जा रहा है। इसलिए बोला जाता है कि A cross B is not equals to B cross A. हां, अगर तुमको इक्वल करना है तो तुम लोग कर सकते हो, अगर तुमको इक्वल करना है तो कर सकते हो। कंडीशन क्या है? कंडीशन यह है कि वहां पे माइनस साइन दे दो। A cross B is equal to B cross A, यहां पे बाहर एक माइनस साइन दे दो। जब माइनस साइन दे दोगे कहानी सेम हो जाएगी, तब तब परफेक्ट हो जाएगा, तब एकदम मस्त हो जाएगा। ओके, तब वैलिड है ये चीज। बट अगर माइनस साइन नहीं दे रहे हो तो वैलिड नहीं है, याद रखना। यहां पे कम्यूटेटिव लॉ फॉलो नहीं होगा, डिस्ट्रीब्यूशन लॉ फॉलो होगा यहां पे। Okay, what is the next, that is the distribution law. मान लो कि एक वेक्टर है A cross B plus C, B plus C, तो ये डिस्ट्रीब्यूशन लॉ फॉलो करेगा। तो डिस्ट्रीब्यूट कर दो, ए क्रॉस बी हो जाएगा, ए क्रॉस बी प्लस यहां पे क्या हो जाएगा, ए क्रॉस सी। अब एक और चीज, यहां पे भी लिखते टाइम, डिस्ट्रीब्यूट करते टाइम भी ऑर्डर हम लोग चेंज नहीं कर सकते। पता चला कि यहां पे डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हो और डिस्ट्रीब्यूशन करते टाइम ऑर्डर का ध्यान नहीं रखा, पलट जाएगा कहानी, गए नंबर वहां पे। तो अगर नंबर बचाना है, अगर परफेक्ट मार्क्स चाहिए तो याद रखना कि डिस्ट्रीब्यूशन करते टाइम भी ऑर्डर सेम होना चाहिए, ए क्रॉस बी होना चाहिए, ए क्रॉस सी होना चाहिए। बात समझा? नेक्स्ट, नेक्स्ट वही स्पेशल केसेस। ओके, एंगल की बात करेंगे यहां पे। सो एंगल की बात करेंगे, चलो फटाफट केस ले लेते हैं। तो if theta is equals to zero, पहला केस थीटा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर थीटा जीरो हो जाएगा तो ए क्रॉस बी तुम लोग बताओगे फटाक से, अगर थीटा जीरो हो जाएगा तो A B sine zero, and what is sine zero? Sine zero is nothing but zero. मतलब अगर जब कभी भी दोनों वेक्टर सेम हो, ऐसे पैरेलल हो, उनके बीच में एंगल जीरो हो, तो उनका क्रॉस प्रोडक्ट जीरो आएगा, ये याद रख लेना। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो यहां पे मुझे क्या मिलेगा? यहां पे मुझे ए क्रॉस बी मिलने वाला है जीरो। ए क्रॉस बी मुझे क्या मिलने वाला है? जीरो मिलने वाला है, जीरो, शून्य। ओके, मान लो कि एंगल हो गया, मान लो थीटा हो गया नब्बे, मान लो थीटा हो गया नब्बे, अगर नब्बे हो गया तो ए क्रॉस बी क्या मिलेगा? ए क्रॉस बी मेरे को मिल जाएगा that is A B sine theta, and what is theta? Theta is nothing but नब्बे, and what is sine ninety? Sine ninety is one. तो क्या ही मिलेगा मेरे को? मिलेगा ए क्रॉस बी, मेरे को क्या मिलेगा? A cross B is equals to A B. मतलब जस्ट क्या करो, उनके मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट निकाल दो। जस्ट क्या करो, उनके मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट निकाल दो, you will get the answer, you will get the answer, सौ टका है ये गारंटी। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? चलो नेक्स्ट कंडीशन यहीं पे लिख दूं। नेक्स्ट, अगर theta, if theta is 180, 180 का कंडीशन तुम लोग बता दो। 180, साइन 180 क्या ही होता है? साइन 180 जीरो ही होता है सर, तो जीरो ही होता है तो क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? लिख दो A cross B zero, yes और नो। भाई साइन देखो, साइन वेव याद रखो, अगर तुम लोग ग्राफ याद रखते हो ना कहानी याद होती है, ऐसे ऐसे चलता है साइन। यहां पे देखो साइन जीरो जीरो, 180, यहां पे क्या हो जाएगा टू पाई, पाई पे जैसे जैसे पाई एन पाई पे साइन क्या मिलता है? जीरो मिलता है। ओके, अभी बोलोगे सर क्या बोल रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है। अरे समझेगा, मैथ्स पढ़ोगे समझेगा, ये मैथ्स की कहानी है। ओके, दो मिनट पानी पी लो। हम्म, मैथ्स की कहानी है, धीरे धीरे सब समझेगा। देखो जरूरी क्या है, जरूरी पढ़ना है, और एक ही दिन में पढ़ाई हो जाती है ना, ना ना, एक दिन में पढ़ाई नहीं होती है। Okay, step wise step wise step wise आगे बढ़ते जाओ, ऑब्वियसली सारा चीज समझ में आएगा। तुम लोग सोचो एक दिन में सारा चीज उठा के रट लू, एक चीज एक दिन में सारा चीज पढ़ लू, नहीं होने वाला, ऑब्वियसली नहीं होने वाला। ओके, सो धीरे धीरे याद करो, जो जो चीज सीखते जाते हो ना उसको ब्रेन में फीड करते जाओ, ब्रेन में ड्रॉर बना लो तुम्हारे। ओके, ड्रॉर सेट कर लो, कोई नई चीज सीखी उस ड्रॉर के अंदर डाल दो, तो जब तुम लोग रिकॉल करोगे तो फटाक से उस ड्रॉर को खोलो, उसके अंदर से डेटा निकाल लो, तो याद हो जाएगा। अब तुम लोग कितने कितने लोग हो गए कि सर साइन जीरो कहां से आया, ये सब एक्चुअल में नाइन टेंथ में है, तो वहां पे जाओ, वहां का चीजें रिकॉल करो, भूलना नहीं है। देखो साइंस ऐसा एक चीज है जो तुम लोग आठवीं में पढ़ रहे हो, नौवीं में पढ़ रहे हो, दसवीं में पढ़ रहे हो, फर्स्ट में पढ़ रहे हो, सेकंड, कोई भी स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हो, भूलना कभी नहीं है, क्योंकि आगे जिंदगी भर काम आने वाला ये चीज, जिंदगी भर। क्लियर? चलो तो यहां पे आ जाओ फटाफट। अब इसमें भी सेम यूनिट वेक्टर की कहानी लगेगी, इसमें भी सेम यूनिट वेक्टर की कहानी लगेगी। कैसे लगेगी जरा देखो तो, इसके अंदर थोड़ी अलग कहानी है, इसके अंदर थोड़ी अलग कहानी है। अब इसके अंदर कंफ्यूजन होगा, इसलिए हम लोग इसको अलग तरीके से समझेंगे, इसके लिए हम लोग इसको अलग तरीके से समझेंगे, हम लोग इसको ट्रायंगल बना के समझेंगे। मान लो आई है, आई कैप।
J cap and K cap. तो इसको कुछ ऐसे याद रखो, ऐसे। ओके, अगर मुझे किसी ने पूछा आई क्रॉस जे, क्या पूछा? आई क्रॉस जे, देखो आई क्रॉस जे, आई से जे की तरफ जा रहा हूं, आई से जे की तरफ जा रहा हूं, तो आंसर क्या आएगा? के। आंसर क्या आ जाएगा? के। कंफ्यूजन खत्म, कंफ्यूजन खत्म। बस यही ट्रायंगल याद रखो, सारा का सारा आ जाएगा। मान लो अगर किसी ने पूछा जे क्रॉस जे क्रॉस के, तो जे क्रॉस के, उसके बाद क्या है? आई, आंसर क्या आ जाएगा? आई। मान लो किसी ने पूछा के क्रॉस आई, के क्रॉस आई, तो के क्रॉस आई क्या आ जाएगा आंसर? जे। नेक्स्ट वाला क्या हो जाएगा? जे। ओके, अब किसी ने उल्टा कर दिया, इसी चीज को रिवर्स कर दिया, देखो कहानी वहां पे भी रेडी है, वहां पे भी कहानी रेडी है, बस के ध्यान दो। आई किसी ने पूछ लिया कि भाई आई क्रॉस के क्या होगा, तो आई क्रॉस के क्या, पीछे जा रहे हैं ना हम लोग, पीछे जा रहे हैं मतलब क्या हो जाएगा? माइनस, तो आई क्रॉस के क्या हो जाएगा? जे हो जाएगा। बट कैसा जे होगा? माइनस जे होगा, क्योंकि हम लोग ने डायरेक्शन क्लॉकवाइज अज्यूम किया था, बट अब हम जा रहे हैं पीछे की तरफ। आई क्रॉस के क्या हो जाएगा? जे। आई क्रॉस के क्या हो जाएगा? जे। वहीं पे अगर हम लोग लिखेंगे के, के क्रॉस जे, तो के क्रॉस जे क्या हो जाएगा? माइनस आई। यस और नो? के क्रॉस जे क्या हो जाएगा? आई, तो that is minus आई। क्यों? क्योंकि उल्टा जा रहे हैं, हाँ या ना? अगर किसी ने पूछा जे क्रॉस आई, तो जे क्रॉस आई क्या हो जाएगा? माइनस के। तो तुमको ये पूरा याद रखने की जरूरत नहीं है, याद रखना ये पूरा याद रखने की जरूरत नहीं है, बस तुम लोग ये, ये याद सर्कल याद कर लो, ये ट्रायंगल याद कर लो कैसे जा रहा है, कहानी खत्म हो जाएगी, समझ में आ जाएगा सारा चीज। ये पूरा का पूरा यहां पे रिप्रेजेंट किया हुआ है, ये पूरा का पूरा यहां पे, ये जो चीज देख रहे हो ना, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, ये चीज है, ये चीज को समझ जाओ, ये पूरा का पूरा वही है। क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? ओके, नेक्स्ट, अब मल्टीप्लाई करें, दो, दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें, देखो क्या आता है। चलो एज्यूम कर लो, अगेन दो वेक्टर हम लोग एज्यूम करेंगे। तो यहां पे मान लो एक पी वेक्टर है और पी वेक्टर गिवन है let's say P X I cap plus P Y J cap plus P Z K cap, बराबर। और एक क्यू वेक्टर है तो क्या हो जाएगा Q vector? Q X I cap plus Q Y J cap plus Q Z K cap. अब इनको मल्टीप्लाई करने के लिए हमको लगाना पड़ता है डिटर्मिनेंट। इनको मल्टीप्लाई करने के लिए अगर मेरे को एक वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना है दूसरे वेक्टर के साथ, तो यहां पे मेरे को अप्लाई करना पड़ेगा डिटर्मिनेंट, अप्लाई करना पड़ेगा। क्या अप्लाई करना पड़ेगा? डिटर्मिनेंट। ओके, अब डिटर्मिनेंट कैसे अप्लाई करते हैं देख लो। P cross Q, is equals to, ये डिटर्मिनेंट है, और थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट बनेगा कितने का, थ्री बाय थ्री का। ओके, कैसे बनेगा देखो, सबसे पहले आई जे के फिक्स ऑर्डर है ये, सबसे पहले यूनिट वेक्टर लिख लो आई जे के। अब उसके नीचे यहां पे ऑर्डर पे ध्यान दो, उसके नीचे मेरे पास P का कोएफिशिएंट आना चाहिए, सारे के सारे P का कोएफिशिएंट। P का कोएफिशिएंट क्या है देखो जरा, Px क्या है, Py क्या है, Pz, उसके बाद Q, next Q vector है ना, तो उसके बाद Q का कोएफिशिएंट आना चाहिए, Qx, Qy and Qz। अब यहां पे बोलोगे सर I जे के कहां गया, I जे के ऑलरेडी हम लोग ने ऊपर लिख दिया है। यहां पे सिर्फ कोएफिशिएंट लिखना, याद रखना सिर्फ कोएफिशिएंट लिखना और कुछ भी नहीं आना चाहिए। अगर तुम लोग P लिख रहे हो तो P का कोएफिशिएंट लिखो, अगर Q लिख रहे हो तो Q का कोएफिशिएंट लिखो, बस। बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का एवरीवन पक्का? कैसे ओपन करते हैं, आता है नहीं आता? नहीं आता तो बोलो बताओ फटाफट। नहीं आता चलो देख लो कैसे ओपन करते हैं, एकदम सिंपल है। सबसे पहले I consider कर लो, जैसी ही I consider करोगे, जैसी ही I consider करोगे, आई का रो और आई का कॉलम भूल जाओ, आई का रो और आई का कॉलम भूल जाओ, भूल गए। अब यही चार चीज दिख रहा है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो क्या मिलेगा, QZ into P Y minus Q Y into PZ, है ना। देखो आई का कोई, आई लिखने के बाद आई का रो और आई का कॉलम भूल जाओ, आई का रो और आई का कॉलम भूल जाओ, आई का रो आई का कॉलम भूल गए, ये चार चीज दिख रहा है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, माइनस इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो। नेक्स्ट माइनस जे, अब याद रखना ये फॉर्मूले का माइनस है, यहां पे जे के साथ माइनस आना चाहिए, माइनस जे। अब जे लिखा, जे का रो और जे का कॉलम भूल जाओ, जे का रो और जे का कॉलम भूल जाओ, जे का रो और जे का कॉलम भूल गए, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, QZ into P X minus Q X into PZ, बराबर। नेक्स्ट क्या आएगा लास्ट में, प्लस के, लास्ट में क्या आ जाएगा, प्लस के। अब प्लस के यहां पे नहीं लिख रहा हूं, ओके। अब प्लस के लिखा, अब अगेन क्या करो, सेम के का कॉलम भूल जाओ, के का रो भूल जाओ, के का कॉलम भूल जाओ, के का रो, ये चार चीज मिल रहा है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्या मिलेगा, Q Y into P X minus Q X into P Y. कहानी खत्म, ओपन हो गया डिटर्मिनेंट। ओके, मैथ्स में चैप्टर है पूरा, टेंशन मत लो, मैट्रिक्स पढ़ोगे ना पूरा का पूरा चैप्टर है, वहां पे डिटर्मिनेंट आराम से सॉल्व करना, जितना इच्छा हो सॉल्व कर लेना, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बस यहां पे सीख लो, क्योंकि यहां पे तुमको वेक्टर में सॉल्व आता है, जब क्रॉस प्रोडक्ट सॉल्व करना रहता है तो उसको डिटर्मिनेंट में सॉल्व करते हैं। तो समझ में आ गया कैसे ओपन करते हैं। इसको अगर हम लोग एग्जाम्पल से समझेंगे तो और ज्यादा क्लियर होगा। तो पहले नोट डाउन कर लो ये चीज, उसके बाद हम लोग एग्जाम्पल से यही चीज समझने की कोशिश करते हैं। नोट डाउन हो गया सबका? चलो अब मान लो एग्जाम्पल ले लो, let's say take example. मान लो मेरे पास कोई ए वेक्टर है और ए वेक्टर है मेरे पास टू आई plus three J plus four K, और मेरे पास बी वेक्टर है कोई, लेट्स से two I minus three J minus K, ऐसा कोई तो वेक्टर है मेरे पास। और मेरे को बोला है ए क्रॉस बी कैलकुलेट करो। क्या कैलकुलेट करो? ए क्रॉस बी। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे A cross B? I J K। सबसे पहले आई जे के ऊपर लिख दो। अब पहले ए का कोएफिशिएंट दैट इज टू थ्री फोर, फिर बी का कोएफिशिएंट। अब याद रखना कोएफिशिएंट लिखते टाइम साइन को मेंशन करना जरूरी है। प्लस है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अगर माइनस है तो माइनस को मेंशन करो। तो यहां पे क्या हो जाएगा, two minus three I minus one. अब ओपन करो ब्रैकेट, कैसे ओपन होगा जरा देखो तो। अगेन I लिख दिया, आई का रो और कॉलम भूल जाओ, आई का रो और कॉलम भूल जाओ। देखो क्या मिलेगा, minus one into three minus three minus minus three into minus four that is minus twelve, bracket close. हाँ या ना? देखो क्या किया, सिंपल कुछ नहीं, आई का रो और कॉलम भूल गया, minus one into three minus three, फॉर्मूले का माइनस, फिर minus three into four minus twelve, हाँ या ना। Next minus J, minus J याद रखना ये फॉर्मूले का जे है, ये फॉर्मूले का माइनस है। अब जे का रो और जे का कॉलम भूल जाओ, क्या मिलेगा देखो, minus one into two minus two minus, ये फॉर्मूले का माइनस है, two into four that is eight, plus K, K का रो और कॉलम भूल जाओ, क्या मिलेगा देखो, minus three into two minus six, next three into two again minus six, ये फॉर्मूले का माइनस है, क्या हो जाएगा देखो जरा, आई यहां पे क्या हो जाएगा देखो जरा, माइनस माइनस प्लस, क्या मिलेगा minus three plus twelve, minus J क्या मिलेगा minus minus plus minus ten, minus two minus eight minus ten, plus K क्या मिलेगा माइनस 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 ट्वेल्व, हाँ या ना। ये क्या हो जाएगा देखो minus three plus twelve, minus three plus twelve कितना हो जाएगा नाइन I cap, yes और no, minus minus plus plus ten J cap, हाँ या ना, plus minus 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 twelve K cap, हाँ या ना। This is nothing but a vector, this is nothing but A cross B vector. अब वेक्टर क्यों बोला जा रहा है इसको, देखो यहां पे आई जे के प्रेजेंट है, स्केलर प्रोडक्ट में आई जे के प्रेजेंट नहीं थे, मतलब वहां पे डायरेक्शन नहीं था, यहां पे डायरेक्शन है, यहां पे आई जे के का डायरेक्शन है। तो अगर यहां पे क्वेश्चन आ गया कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड कैसे कैलकुलेट करते हैं हमको पता है ना, ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड कैसे कैलकुलेट करते हैं, अंडर रूट नाइन का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर प्लस माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, हाँ या ना। ये तो हम लोग ने देखा है ना रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर में, भाई हमको आई जे के का मैग्नीट्यूड निकालने आता है, अंडर रूट आई के कोएफिशिएंट का स्क्वायर, जे के कोएफिशिएंट का स्क्वायर और के के कोएफिशिएंट का स्क्वायर, क्या ही हो जाएगा देखो जरा, नाइन का स्क्वायर eighty one plus hundred plus twelve का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, ऐड कर दो क्या मिलेगा देखो जरा, वन फोर्टी फोर प्लस हंड्रेड करोगे two forty four, two forty four plus eighty one कर देना, तुम लोग को आंसर आ जाएगा।
You will get the answer. Clear? अब ये भी करके बताओ सर, ये भी करके बताओ, हाँ सब बता देता हूं। ये लो क्या हो जाएगा देखो जरा, वन फाइव लास्ट में फाइव, अट्ठाईस, चौबीस, चौबीस में आठ जाएगा कितना होगा बत्तीस, two five three two five, ये फाइव, हाँ three two five, this is the answer. और रूट में रहेगा ये, इसका रूट निकालना है तो निकाल सकते हो, नहीं निकालना है कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? कैसे निकालेंगे समझ में आ गया सबको? Cross product. ओके, सो यहां पे एक्चुअल में हम लोग ने टॉपिक खत्म कर दिया है, यहां पे हमारा स्केलर और वेक्टर खत्म हो गया है। अब मैथमेटिकल मेथड में एक और पार्ट है, that is the calculus का पार्ट। अब वो कैलकुलस का पार्ट तुम्हारे मैथ्स में ऑलरेडी है, मतलब इंटीग्रेशन डेरिवेटिव ऑलरेडी तुम्हारे मैथ्स में है। तो अगर तुम लोग मैथ्स में सीख रहे हो तो वेल एंड गुड है। अगर तुम लोग चाहते हो कि वो वाला टॉपिक भी मैं लूं, अगर वो वाला टॉपिक भी मैं सिखाऊं, तो सबसे पहले कमेंट में फटाफट जाके बता दो कि सर वो वाला टॉपिक भी कवर करो, तो ही वो टॉपिक लेंगे, नहीं तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट कर देंगे। तो अब ये तुम डिसाइड करोगे कि वो कैलकुलस वाला पार्ट लेना है कि नहीं लेना है। सर होमवर्क चाहिए, अरे हाँ इसमें होमवर्क देना है ना, चलो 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 एक मिनट एक मिनट, जाना नहीं है कहीं, होमवर्क ले लो, वेक्टर प्रोडक्ट का होमवर्क ले लो। मान लो ए वेक्टर है, ए वेक्टर है तुम्हारा two i minus three j plus four k, और बी वेक्टर है तुम्हारा two i minus two j minus two k. तुमको बताना है A cross B, A cross B बताना है, और as well as A cross B का मैग्नीट्यूड भी बताना है, दोनों चीज बताना है तुमको। क्लियर? बात समझ में आई? So here we have completed your topic which is nothing but a scalar and vector. अब जो नेक्स्ट पार्ट है that is the calculus का पार्ट, वो तुम लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि वो करना है कि नहीं करना है, क्योंकि ऑलरेडी वो तुम्हारे मैथ्स में है, इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव ऑलरेडी तुम्हारे मैथ्स में है। तो अगर तुमको चाहिए तो वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में वो तुम लोग डिसाइड करोगे, वो कमेंट तुम्हारा डिसाइड करेगा। अगर कमेंट आ रहे हैं कि चाहिए तो हम लोग कंटिन्यू करेंगे, नहीं आ रहा है तो ऑब्वियसली हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ जाएंगे। क्लियर एवरीवन? बात समझ में आया? सो फटाफट सम सॉल्व करो, फटाफट कमेंट करो। ओके, अगर वीडियो यहां तक देख लियो तो तुमको पता है ऑब्वियसली वीडियो लाइक करना है, वीडियो शेयर करना है, और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो तुमको सब्सक्राइब तो करना ही करना है। ओके, सो एंड करें आज का टॉपिक। चलो, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.